Hey guys, this is me Ziaul Hasan and you are watching Hasan Art Studio. तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं आपका सैम्पल क्वेश्चन पेपर फॉर 2021। तो यार आप लोग बहुत परेशान होंगे इस चीज़ को लेकर कि यार कैसा क्वेश्चन पेपर आने वाला है। तो CBSE ने ये जारी कर दिया है कि आपका कैसा क्वेश्चन पेपर आने वाला है, उसका मॉडल क्वेश्चन पेपर इस बार दे दिया है। तो सेम लास्ट ईयर वाला ही मॉडल क्वेश्चन पेपर है। आप चाहें तो इसे CBSE की माई CBSE गाइड वेबसाइट पर जाकर के चेक कर सकते हैं, या फिर आप यहाँ पर भी देख सकते हैं, तो ये वहीं से है। तो चलिए डिस्कस कर लेते हैं कि ये आपका क्वेश्चन पेपर आने कैसा वाला है। जो लास्ट ईयर आया था वही क्वेश्चन पेपर आपका आने वाला है, इस बार भी उसी टाइप का, कोई पैटर्न चेंज नहीं। तो यहाँ पर हम देख लेंगे कि ये टाइम आपका टू आवर्स है, मैक्सिमम थर्टी मार्क्स हैं। तो थर्टी मार्क्स ये कैसे डिवाइड किए जाते हैं? थर्टी मार्क्स ऐसे डिवाइड किए गए हैं, आपकी तीन यूनिट्स हैं तो सभी यूनिट में से आपको टेन टेन मार्क्स का आएगा, चाहे वो कितना भी छोटा यूनिट हो चाहे कितना भी बड़ा यूनिट हो। तो सबसे बड़ा यूनिट आपका थर्ड यूनिट है, जिसमें बहुत सारे चैप्टर्स आपके हैं। तो यहाँ पर जनरल इंस्ट्रक्शन दे रखे हैं, answer all the five sections. Section one में आपके जो मल्टीपल क्वेश्चंस आने वाले हैं, आप यहाँ देख लीजिए कि मल्टीपल क्वेश्चन आएंगे कैसे। तो जैसे इसमें दे रखा है mention the title of painting done by painter Nihal Chand of the Rajasthani school. तो Rajasthani School के पेंटर निहाल चंद ने कौन सी पेंटिंग बनाई है? तो यहाँ पर हम देख लेते हैं, राधा बनी ठनी बनाई है, कृष्णा लिफ्टिंग माउंट गोवर्धन बनाई है, कृष्णा विद गोपीज बनाई है, मारू रागिनी बनाई है। तो इन चारों में से एक आंसर आपका ठीक है, जो है राधा बनी ठनी। अगर वो पूछ लेता ऐसे कि पेंटर निहाल चंद जो Rajasthani School के हैं, उन्होंने राधा बनी ठनी पेंटिंग को किस सब स्कूल में बनाया है, किस सब स्कूल के अंतर्गत आती है वो, तो वो आती है हमारी निहाल चंद की राधा जो है वो किशनगढ़ की है। तो ये आप ऐसे याद रख सकते हैं कि राधा किशनगढ़ की है, ठीक है। तो अभी सेकंड क्वेश्चन देख लेते हैं, जैसे कि in which it sub school the famous miniature painting of the Deccan school Chand Bibi playing polo Chaugan is made. तो ये जैसे मैं अभी क्वेश्चन की बात कर रहा था ऊपर वाले की, वो ऐसे घुमाकर भी पूछ सकते हैं, तो यहाँ पर भी जैसे पूछा है, तो इसमें कौन से सब स्कूल में वो पेंटिंग बनी हुई है, तो यहाँ पर बीजापुर सब स्कूल है, गोलकोंडा सब स्कूल है, अहमदनगर एंड हैदराबाद। तो इसमें से जो वो पेंटिंग है वो गोलकोंडा सब स्कूल की है, तो यहाँ पर गोलकोंडा आपका जो ठीक होगा। और दूसरी जो पेंटिंग आपकी इस बार Deccan स्कूल में है वो सिर्फ हैदराबाद में, और दो सब स्कूल की पेंटिंग है, Golconda sub school and Hyderabad sub school की। तो आप ये याद रखेंगे। और इसमें कोई भी पेंटर का नेम नहीं दिया गया है Deccan स्कूल में, ये आप पढ़ ही चुके हैं आपके जितने भी हमने लेक्चर दिए हैं सारे चैप्टर्स पे। एंड थर्ड आता है in which medium the Rajasthani miniature painting are made. तो जैसे हम बात किए थे जब हम चैप्टर पढ़ा रहे थे कि Rajasthani, Pahari, Mughal and Deccan school, इन सारे स्कूल में सिर्फ वाटर कलर मीडियम में ही पेंटिंग हुई है, उसमें कोई मीडियम एक्स्ट्रा नहीं यूज़ हुआ है। और जो उसकी टेक्निक है तो वो आपकी टेम्परा है। तो इसमें अगर टेम्परा दे देते तो आप उसमें कंफ्यूज हो जाते, तो आप इसमें ध्यान रखेंगे कि मीडियम जो होता है वो किस मीडियम में हुआ है, तो उसमें कलर वगैरह की ही बात होगी, जैसे इसमें कलर्स हैं। और जब टेक्निक की बात होगी तो वो टेम्परा होगी, वॉश होगी। नेक्स्ट आता है the contemporary modern Indian graphic print depicted the concept of fertility and power of worship. तो इसमें हम देख लेते हैं, अगर हमें कुछ जो ऑप्शंस होते हैं उनमें अगर कुछ नहीं पता होता है तो हमें उसमें तुक्का भी हम कैसे लगाते हैं ये हम यहाँ देखेंगे। चिल्ड्रन, क्या वर्शिप, पावर ऑफ वर्शिप आता है चिल्ड्रन में? नहीं आता। Man of the women and tree इसमें भी नहीं होगा। ऑफ वॉल्स में इसमें भी नहीं होगा। तो देवी, देवी ही ऐसी चीज़ है इसमें जो कि हम उसकी वर्शिप करते हैं, पावर ऑफ वर्शिप है, ठीक है। तो नेक्स्ट में आते हैं the famous painter of the Mughal school dash has brilliantly depict the marriage procession of of Mughal princes. तो ये वही painting है मैरिज प्रोसेशन जिसमें बहुत सारे लोग उनकी वेलकम कर रहे हैं बारात का पूरे। तो यहाँ पर है आ, हाजी मदनी ने वो painting बनाई है, आपको मैं बता दूं। एंड नेक्स्ट आता है आपका mention the title painting done by the painter Nandlal Bose of the Bengal school. तो Bengal स्कूल के पेंटर नंदलाल बोस ने कौन सी painting बनाई है, तो जो आपके syllabus में है। तो इसमें जर्नीज एंड आपने पढ़ा है, अबनेंद्र नाथ टैगोर ने बनाई है, राधिका एम ए आर चुगताई की है, शिव एंड सती, शिव एंड सती जो आपकी इस बार नई painting ऐड हुई है वही नंदलाल बोस ने बनाई है। अगर हम मेघदूत की बात बात करें तो वो राम गोपाल विजयवर्गीय ने बनाई है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इसमें कौन कौन से आपके जो आ, जो ठीक हैं, जैसे फर्स्ट में आ गया आपका राधा बनी ठनी, एंड सेकंड में आपका आ गया in which sub school famous miniature painting school, तो इसमें आ गया आपका गोलकोंडा, एंड थर्ड में आप आ जाते हैं, थर्ड में in which medium the Rajasthani medium painting, तो ये वाटर कलर आ गया। And contemporary modern Indian graphic जो आ, आ, जिसमें कंसेप्ट है पावर ऑफ वर्शिप, तो ये देवी आ गया। एक और बात आप समझ लें कि यहाँ पर आप जब क्वेश्चन पेपर आपके पास आएगा तो उसे अच्छी तरह से पढ़ें पहले, ऐसे कोई जल्दीबाजी करने की वहाँ कोई ज़रूरत नहीं है। टू आवर्स आपको मिलेंगे जिसमें सिर्फ थोड़े से क्वेश्चंस हैं आपके जो आप आराम से करके एक घंटे में बैठ जाते हो, तो आप आराम से पढ़ के करना उसे, ठीक है। अभी नेक्स्ट आता है the famous miniature painting Mughal school brilliantly marriage procession of Dara Shikoh, इस ये किसने बनाई है, तो ये हाजी मदनी ने बनाई है। एंड आप लास्ट में आते हैं mention the title of the done painting done by the painter Nandlal Bose, तो नंदलाल बोस ने शिव एंड सती बनाई है। अभी नीचे आ जाते हैं सेक्शन सेकेंड, सेक्शन सेकेंड में क्या है, जनरल इंस्ट्रक्शन है, answer to be written in the thirty words. ये थर्टी वर्ड में होना चाहिए आपके, टू टू मार्क्स के ये क्वेश्चन है, तीन क्वेश्चन आपको इसमें, तो इसमें पूरा इसमें दे रखा है evaluate the compositional arrangement of any three of the following in short. तो ये जो दे रखे हैं Saint Kabir and Raidas and Krishna lifting Mount Govardhan, Chand Bibi playing polo, Hazrat Nizamuddin Auliya, तो ये आपके सारी पेंटिंग्स हैं, इनको इनका आपको कंपोजिशनल अरेंजमेंट लिखना है। तो कंपोजिशनल अरेंजमेंट में आप क्या क्या लिखेंगे, पहले आप टाइटल लिखेंगे painting का जो ये दे रखे हैं, ये टाइटल लिखेंगे, फिर आप पेंटर का नाम लिखेंगे, फिर आप मीडियम और टेक्निक लिखेंगे उसकी, फिर उसको अगर आपको पता है, अगर आपको एडजैक्ट पता है कि उसका सरका क्या है तभी आप सरका लिखेंगे, नहीं तो सरका लिखने की ज़रूरत नहीं है। एंड वन मोर थिंग, जो इनका जो इनका कलेक्शन है वो कहाँ पर है वो भी आपको पता होना चाहिए और आप उसमें लिख सकते हैं। फिर उसके बाद आप कंपोजिशनल अरेंजमेंट उसका लिखेंगे कि उसमें कंपोज क्या-क्या हुआ हुआ है, कैसी पेंटिंग्स है, क्या पेंटिंग में दिखाया गया है, ये सब आप उसमें देख सकते हैं। और किस टॉपिक पे वो पेंटिंग बनी हुई है वो भी आपको इसमें ध्यान रखना है और आपको डिपिक्ट करना है इसमें। तो ये आपके 3 क्वेश्चन हो जाएंगे। एंड नेक्स्ट आता है सेक्शन थर्ड। सेक्शन थर्ड में क्या है, इसमें 3 मार्क्स का 2 क्वेश्चंस होंगे। जैसे यहाँ पर दे रखा है identify any relevant painting of the Bengal school included in your course of study, comprising of the following features and explain them in that painting accordingly. तो इसमें आपको दिया गया है कि Bengal स्कूल की कौन सी ऐसी पेंटिंग है जिसे हमने यहाँ पर दिया गया है, उसे आप पहचानिए और उसके बारे में लिखिए। तो यहाँ पर है the creation of mystics and mellow style by using gloomy colouring with the diffuse light background and absence of any dark line of, uh, of tone or tone which provide the experience of the, uh, of the astral world. तो हमने कौन सी ऐसी पेंटिंग थी जिसमें ये ये चीज़ें थी Bengal स्कूल में, तो हम बात करेंगे जिसमें बैकग्राउंड डिफ्यूजिंग लाइट का था और उसमें, आ, उसमें बहुत ज़्यादा थिन लाइनिंग यूज़ हुई थी, उसमें कोई डार्क लाइन यूज़ नहीं हुई थी। तो वो कौन सी पेंटिंग है, तो वो हम यहाँ पर आ, जो आपकी पेंटिंग है वो है जर्नीज एंड। तो जर्नीज एंड के बारे में यहाँ पर आपको उसका पूरा डिस्क्रिप्शन लिखना है, ठीक है। और जो आपका सेकंड क्वेश्चन आता है, फिर आ, जो आपका सेकंड क्वेश्चन आता है, सेकंड क्वेश्चन है which one of the contemporary Indian sculpture you like the most. तो कौन सा कंटेम्प्रेरी स्कल्पचर है जो आप बहुत ज़्यादा लाइक करते हो। नहीं, इसमें इंडियन स्कल्पचर की बात हुई है, तो स्कल्पचर और स्कल्पटर में क्या डिफरेंट होता है। स्कल्पचर जो होता है वो मूर्ति होती है या फिर आपका स्टैचू होता है, और उसे बनाने वाला जो होता है वो स्कल्पटर होता है। जैसे हम पेंटिंग बनाने वाले को पेंटर कहते हैं, तो यहाँ पर स्कल्पचर बनाने वाले को स्कल्पटर कहते हैं। तो कौन से स्कल्पटर को आप बहुत ज़्यादा लाइक करते हो, and write about the style, characteristic, material E T C of his her work. तो जो भी आप आ, हमारे syllabus में उसका वर्क है उसके बारे में आप यहाँ पर डिपिक्ट कर सकते हैं और थोड़ा बहुत आप उस स्कल्पटर के बारे में लिख सकते हैं, ठीक है। अभी नेक्स्ट आते हैं, ये 6 नंबर का आपका 1 क्वेश्चन है। तो इसमें हम बात करते हैं सेक्शन 4 में जनरल इंस्ट्रक्शन है, answer to be written in the 200 words. तो बच्चे पूछते हैं मेरे से कि यार हम सर जी आ, ये हम टॉप क्या कहते हैं पॉइंट्स में लिख सकते हैं क्या सर, 5 पॉइंट्स बहुत होंगे क्या, 6 पॉइंट बहुत होंगे? तो यार 6-5 पॉइंट्स बहुत हो सकते हैं, लेकिन आप जब पॉइंट लिखेंगे तो वो एक या दो लाइन का होगा, तो 200 वर्ड्स आपके कहाँ भाई पूरे हो जाएंगे। तो हम यहाँ पर क्या बात करते हैं, मैं यहाँ पर जो भी सजेस्ट करता हूँ कि आप पैराग्राफ वाइज लिखिए, क्योंकि पैराग्राफ में जो आप लिखेंगे तो इतना टीचर डीपली उसको ध्यान से पढ़ेगा भी नहीं, और अगर आप उसको आप पॉइंट में लिखते हैं तो वो आराम से पढ़ सकता है क्योंकि छोटी-छोटी लाइन होगी, और जब आप बड़ा पैरा लिखेंगे तो वो नहीं पढ़ पाएगा। तो इसमें 2-3 पेजेस आपको काफ़ी होंगे, 200 वर्ड्स आ जाते हैं 2-3 पेजेस में। तो इसमें write note, short note on any 2 of the following.
तो यहाँ पर भी पेंटिंग को ही डिस्क्राइब करना है। तो यहाँ पर दो पेंटिंग को आपको डिस्क्राइब करना है। ये दोनों पेंटिंग को डिस्क्राइब करने के बाद आपके 200 वर्ड्स पूरे होने चाहिए। बस ये आपका इसमें दे रखा है, तो आप इसमें से कोई सी भी कर सकते हैं। मदर एंड चाइल्ड जो कि जैमिनी रॉय की बनाई हुई है, हल्दी ग्राइंडर जो अमृता शेरगिल की है, अमृता शेरगिल की है, Ram Vanishing pride of the ocean Raja Ravi Varma की है, mother and Teresa M F Husain की है। तो आपको जिसके बारे में सबसे बढ़िया पता है वो आप टू पेंटिंग यहाँ पर चूज़ कर करके आप लिख सकते हैं। एंड फिफ्थ में आता है, ये भी सिक्स मार्क्स का आपका क्वेश्चन है, general instruction answers to be written in 200 words. और यहाँ पर दिया गया है write an essay in not more than 350 words. साढ़े तीन सौ वर्ड से आपको ऊपर का ऐसे नहीं लिखना है, उससे अंडर में लिखना है। तो आप टू हंड्रेड प्लस टू हंड्रेड से ऊपर एंड 350 से नीचे आप कोई भी ऐसे लिख सकते हैं जो इसमें दो दे रखे हैं। Contribution of Bengal school in promoting nationalism and Deccan school of painting. तो जहाँ पर Deccan स्कूल ऑफ पेंटिंग दिया गया है या contribution of Bengal school in promoting nationalism, तो नेशनलिज्म को कैसे प्रमोट किया Bengal स्कूल के आर्टिस्ट ने, वो आपको लिखना है। वो हम पढ़ाई चुके हैं Bengal स्कूल चैप्टर में। And Deccan school of painting, इसमें जब ये आता है ऐसे लिखने के लिए तो आपको ओरिजिन एंड डेवलपमेंट से लेकर के उसमें आ, आपके क्या आते हैं करेक्टरिस्टिक और आपके मेन फीचर्स और आप पेंटिंग्स के नेम भी उसमें दे सकते हैं। एक दो पेंटिंग के बारे में थोड़ा बहुत लिख सकते हैं कि कैसी उसमें पेंटिंग्स यूज़ हुई हैं, अगर आपके कम वर्ड्स रह रहे हैं तो। तो आप ऐसे ये पूरा आप क्वेश्चन पेपर हल कर सकते हैं अपना। तो आपके पूरे thirty out of thirty marks आ जाएंगे आराम से। तो आपको बस थोड़ा ध्यान देने की ज़रूरत है। और तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, और अगर आपको वीडियो पसंद आया है और आपको बेनिफिशियल लगता है या फिर आपके आ, काम का है ये, तो आप इसे आगे शेयर कर सकते हैं अपने आ, साथी स्टूडेंट के साथ जो कि पेंटिंग सब्जेक्ट से ही ट्वेल्व कर रहे हैं, उनके पास पेंटिंग सब्जेक्ट है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो आप लाइक कीजिए और हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप ऐसे ही वीडियो आपको मिलते रहें आगे। Thank you, thank you for watching.